अभी आज प्रैंट्स में हो रेंजिनार आँ सब्सक्राइब का तो कि इसे हैं आप आप से बच्छी होंगे और आज का जो मेरा वीडियो है वह इसकी के रिलेटेड लिया है कि कि भी ऊच्छी के लिए मैं एससे कि चाहित हुआ कि बाहु इस पयोगा है कि पैस्वोर्जों में आपके साथ शेयर प्राइबु चाही suspect करे ल Truly बंपतू लिगिंपस्टा के लिए ले भी ने में संची बहु कहारी उसी की वज़े से मैंने यह वीडियो बनाया तो इसके लिए जिसे की आसे की आ amps चने की दाल रें और यहां मैंने अध्यक्राइब के लिए आपको जितना पौकर बनाना है आप उसके साथ से अपनी क्वांटिटी है की यहां पर मैंने दो तीन चम्मच के अ करीब ले लिए और चने की दाल लेने के बाद में लिया है मसूर की बाल मसूर की दाल मैसूर की दाल भी नहीं पर ली और ने करीनलने का दो पर हुए कि यह लिए नहीं था तो simple पानी से यूज़ करती थी तो बहुत ज़्यादा मेरी skin dry रहती थी लेकिन अभी जब मैं यूज़ कर रही हूं तो उससे मेरी skin एकदम में रही हैं आपले रह declarating here लेगा प्लतकिए में आच यहां उससे में दाल में रह नहीं थे दिए यjack तो अगर आप तीन चम्मच चने की दाल ले ले लिए तीन चम्मच आप मूं की दाल ले लिए फिर नेक्स जो लेंगे हम गोई लेंगे में इंग्रीडियन जो है वह सौंफ क्योंकि सोफ जैसे के समर सीजन स्टार्ट हो गया है और बहुत ज्यादा गर्म्या हो रही है तो जैसे आप सबको पता ही होगा कि सोफ खाने में भी हमारी शरीक को ठंड़क देती है तो अगर उसे स्कीन पे लगाएंगे तो आप इसकीन में एकदम मतलब ठंडा रहेगा कभी पिंपल अगरा नहीं होंगे तो उसके लिए सोफ आपको उसमें एड़ गरनी है और जब फैस्वश करते है तो बहुत अच्छी खुश्बा दी है तो इसके लिए हम क्योंकि इसमें कुछ और केमिकल अगरा यूज नहीं कर रहे है तो इसके लिए सोफ से जब आप पैस्व मैं 颊ंच्छी पिल पिल बना लें है तो अब बना गरेन है तो इक दो दीन में आराम से सूख जाते हैं तो आप मों छिल्कों को सुखा दीने फिर उनको पीस लेंगे फिर औरेंज फिल को पीस कर उसका पावडर बन जाएगा तो वो ले लेंगे फिर नेक्स्ट मेने जो लिया है वो है रोज पेटल जो कि रोज पेटल गुलाब के पत्या है वो उन्हें हम सुखा देंगे और सुखाने के बाद जैसे कि एक दो दिन में आरम से सुख जाती है त पंखे के नीचे भी आप सुखा देंगे तो एक दो दिन में आराम से सुख जाएगी तो आप ऐसे सुखा दीजे महां पर और उसको भी हम पावडर बनाएंगे तो इनको सबको हम लेक के पावडर बनाना है तो इसके लिए सबसे पहले हम दालों को थोड़ा सा रोस्ट कर जो भी इसके अंदर जो नमी होगी और पिसने में वह एकदम स्मूथ सा पिस जाएगा इसलिए हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे एकदम ज्यादा बुनना नहीं बहुत अलका सा ताकि उसकी जो भी नमी हो वह अच्छे से निकल जाए तो पहले हम चनी की दाल बूनेंगे मतल अपने बुन जाएगी मतलब अपने अप घरम हो जाएगी और पिसने में आसानी से पिस जाएगी तो आप इन सब को पीस लीजे और फिर मैंने ओरेंज पिल और रोस पेटल को अलग पीसा था क्योंकि दालों के साथ मुझे लगा कि साईसे नहीं पीसेगी इसलिए मैंने से और चलनी ले लिजें क्योंकि अगर आप चानेगी नहीं तो फिरो जो दर-दरा रहेगा तो बार-बार वह स्कुप जैसा रहेगा तो रोज हमें इसके लिए आपको चाना बहुत जरूरी है आपको इसी भी चलनी ले लीजे और उससे और सारी दालों को पीसके बड़े मही से बहुत ही उसके बात जब हम उसको चान लेंगे अर उसके बाद जो मैंने रोज पेटल और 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 यंज पिल पाऊडल बनायाँ था उनको भी हम झान लेंगे तो नों को मिक्स और सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और फिर नेक्स्ट में जो अगर आपके पास hibiscus का फूल है तो आप उसका powder बना लीजी और यहां पर मेरे पास hibiscus का जो powder था मैंने वो ही यूज किया है इससे क्या होताने कि skin dry नहीं रहती, skin में एकनम नमी रहती है तो इसे यूज करेंगे तो जब हमारा powder बनके तयार हो जाएगा तब hibiscus के आप दो स्पून ले लीजए काफी यह दो स्पून तो उसमें एड़ कर लेगे और यहां पर मेरे पास hildi मैंने यूज नहीं कि क्योंकि जो मेरे पास यूज करती हूँ वो हल्दी मेरे पास खतम हो रही थी अगर आपके पास है कस्तुरी अल्दी तो आप यूज कींजिए वर्नर जो भी खाने हम खाने में काम मैं लेते हैं हो अप इसमें ठोड़ी सी MIX कर लिजिए छोड़ी मिलने फिर पीला-पीला हो जाएगा तो तो थोड़ी सी हल्दी मिला लीजिए कौई नहीं हो इसमें मिक्स कर लिए तो बताइं वीडियो रिकोड करना में भूल गयी तो यहां पर हल्दी मिक्स कर लीजिए और इन सब को अच्छे से मिक्स करके आपको कांच का कन्टेइनर लेना है या जो भी आप container लेंगे लेकिन अगर लेंगे तो ज्यदा वेस्ट होगा तो आज को ले ना है आपको उसमें जो भी हम रग और हम इस्टोर करके रग देंगे और जब भी यूज करना है तो आप उसके अंदर कभी गीली चमज नहीं डालेंगे हमेशन जब भी करना तो आप स तुकी चमच से निकालेंगे और वापस उसे अच्छे से टाइट बंद कर देना ताकि जो भी हमने पाउडर बना है वो खराब जल्दी खराब नहीं हो और कम से कम 15-20 दिन तक तो वैसे भी खराब नहीं होगा और अगर आपने गीली चमच इसमें डाल दी तो फिर यह जल्द छितना पाउडर चाहिए आप आदी चममच एक चममच लेकर उसमें आपको यूज करने के लिए क्या करना हुगा दही लेना हुगा तो आपकी स्कीन ड्राइ होने का सवाल ही नहीं उठता है और हमने इसमें सोंफ अगेरा हिमिसका बहुत सारी चीज़ अमने एड़ किये तो इसको पाउडर बनाने के पास इस तरह से यूज कीजिए कि आपकी स्कीन कभी ड्राइ नहीं होगी तो दही यूज कीजी या फिर आपकी सोश करते हैं क्योंकि यह पैस्ट बन जाएगा तो इसको आप दीरे दीरे से अपने हाँ अपने पैस्ट पे अपलाई कीजिए और फिर दो मिनिट के लिए पिल्कुल हलका सा लगा के छोड़ दीजिए जब तक आप अपने हाथ आथ दोलीजे तो दो मिनिट के और देखना आपको दो तीन दिन में आपकी स्कीन एकदम सोफ्ट और मुलाहिम सी लगेगी ड्राइनेस बिल्कुल खतम हो जाएगी तो इस तरह से आप फेश वाश कीजिए आपको जरूर बेनिफिट मिलेगा और वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताईए और फाइदा होता है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताईए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अपली चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थेंक्यू फोर वचिंग बाई